हेलो एब्रिवान, वेलकम बैक टो क्राफ्ट रेंट फूर्ट, आस मैं आप लोग के साथ सेयार करने वाली हूँ ओडिशा की और एक ट्राडिशनल रेसिपी जिसको आम घर पे बहुत ही इजी हुए में और कम इंग्रिडेंस में बनाएंगे, इसको बनाना बहुत ही इजी है तो इस रेसिपी को देखने से पहले, अगर आप मेरे चनल पे नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करतीजी और साइड में जो बेल आइकन है उसको प्रेस करना बिलकुल मत बुलिए और वीडियो को एंड तक जरूर देखिए, आच्छा लगता है तो लाइक कमेंड करना ब बनाते हैं और यह बनाने में बहुत ही इची रहता है, हमारी ओडिशा में 12 महीने में 13 मतलब फेस्टिवाल रहता है, तो हम लोग बहुत सार रेसिपी ट्राइब करते हैं, आज मैं उन में से आप लों के साथ साथ सेयार करने वाली हूं मेथी पोड़ो बिठा, तो चलिए स बहुत हैं और यह ऴुत हैं, तो चॉपल्ब पोत पर रेस बाशुक के उना में 20-2 देते हैं Viel से बाशुक्षा बवनाέρ नगी ट्रेश निये, तो रात क्षा ट्राइब करते हैं तो रात थे liar कशा में से आफ से महीं, थाप उड़क। यह फुल गया है तो इसमें आभी हम आढ़ करेंगे नमक तो तुरणत अम नमक आढ़ नहीं करेंगे इसलिए मेने इसको ठाक कर रहा था कि अच्छे से फर्माट हो जाए उसके बाद नमक धरेंगे तो यहां पर मैंने एडा हुआ हुआ यह दो चमज नमक याद करा हुआ है आप टेस्ट के एक उड़न कर सकते हैं तो यहां मेंते फॉन्धी के वांतिति कमfähं किलिया हुआ है आप चीनी और थोड़ा सा चोटा चोटा टूक्णे में गया हुआ नारियल तो यहां पे आप चीनी जो एपने डेस्ट के एकोडिंग आड़ कर सकते हैं चीनी के बतले आप इसमें जागरी यानि की गूड का भी इस्तमाल कर सकते हैं लेकिन चीनी से क्या होता है इसका जोड़ता है नमक और शुगर इसलिए हम इसको अच्छा से मीक्स करेंगे जब हम इसको ग्राइंड करेंगे ज्यादा पानी देके नहीं करेंगे थोड़ा सा थीक टाइप के ग्राइंड करेंगे लेकिन हमको एक तब फाइन ग्राइंडिंग चाहिए पहले आप पॉल्स में करिएगा उसके पाद थोड़ा सा पानी देखे अगर ग्राइंड करेंगे तो यह अच्छा से बैटर बनके रेडियो जाएगा आप यह दिखिए कितना अच्छा से बनके रेडियो गये तो इसी स्टाइज पे हम इसको रख लेंगे साइड में और चलेंगे नेक्स्ट प्र तो उसमें भी आप कर सकते हैं तो यहां पर मैंने घी आड़ करने के बाद सारे बैटर करूंगी ज्यादा हीट नहीं है तो यह हलका सा अगरा में अभी इस स्टेज पे मैं बैटर आड़ करूंगी तो आप जितने क्वांटिटी में आपको चाहिए आप उसी के हिसाब से आ तो उससे आधा मैंने आड़ कर दिया था बेटर क्योंकि यह थोड़ा सा फूलेगा और यह थोड़ा सा कडाई बढ़ा था इसलिए मैंने यह थोड़ा सा ज्यादा हुआ है अभी इसको हम हाई फ्लेम में रखे हैं तो देखिए नीचे से अभी जो घी है उपर आ रहा है त जब हम इसको यह थोड़ करेंगे हाई फ्लेम में रखेंगे तो बेटर आड़ करने के बाद हम लो टू मीडियोम फ्लेम कर लेंगे और ठक्के 5-7 मिनिट या फिर 8 मिनिट तक हम इसको कूप करेंगे तो आप यह आट मिनिट के पाद में आपको दिखा रही हूँ आप पराई हो जाएगा तब हम इसको पल्टेंगे तो वही मीडियम टू लो फिलेम पर रखेंगे और दुबार इसको ढख लेंगे बीच में आप चेक करते जाएगा अब यहां पर 11 मिनिट यानि की 10-11 मिनिट के बाद मैं आपको दिखा रहे हूँ इस पीठा है हमारा उपर से इसको अगर आपको हडवड़ी नहीं है तो आप क्या करेंगे थोड़ा से थंड़ा आने देंगे फिर उपल्टाएंगे तो आप देखिए नीचे से कितना अच्छे से कलर आ गया है अभी मैं क्या करूंगे इसको पल्टाओंगे और दुबारा 5-7 मिनिट के लिए हाई प् सुपर सॉफ्ट बनके हमारे जो मेथी के पोड़ो पिठा बनके रेडी हो गया है एक्तम सॉफ्ट और स्पॉंजी है इसको खाना जितना असान है बनाने में भी उतना ही जी है आप भी देख सकते हैं कितना ही हमें बनके रेडी हो गया है इसको आप कोई भी सबची यानि कि मटर के सबची आलू के सबची या फिर आप ऐसे दूद के साथ भी खा सकते हैं तो आप ही जो महिना आ रहा है मर्गसीर महिना इसमें हम जया करते हैं मालक्ष्मी जी को पुझा करते हैं और हम लोग ऐसे ही रेसिपी कुछ बनाते हैं और भोग भी लगाते हैं तो यह था मेरा आज का रेसिपी अगर आ वीडियो आच्छा लगे तो प्लीज लाइक कमेंट चार करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करती जिए और ये सुपर साफ्ट बिठा बनाने के लिए वीडियो को यंद तक देखने के लिए थैंक्यू शो मच तो मेरे चैनल पर अल्रेडी बहुत सार प्लेडिस्ट में आप जाएंगे ओड़ी सा ट्राडिशनल पीठाओं मिठा रेसिपी में आपको मिल जाएगा तो मिलते हैं एक ने रेसिपी के साथ तब देके लिए बाई